Hello everyone, welcome to my channel. आज का मेरा रेसिपी है मशरूम बेसर। ये जो मशरूम है, इसको हम ओडिया में बोलते हैं पाड़ छतु और ये मशरूम बटन मशरूम से थोड़ा अलग होता है। इसका जो टेस्ट है, ये बहुत अच्छा होता है। चलिए इस मशरूम को हम ट्रिम कर लेते हैं। इसका नीचे जो पतला छिलका है, हम उसको निकाल देंगे। इस मशरूम को हम हल्दी के पानी में वॉश करेंगे। एक बार वॉश करने के बाद और एक पतीले में हल्दी का पानी लेके इसको आधा घंटा हम उस पानी में सोक कर लेंगे। यहाँ पे मैं कुछ मसाला आधा घंटा पहले सोक कर ली हूँ और इसमें मैं वन टेबलस्पून वाइट सरसों ली हूँ, वन टेबलस्पून ब्लैक सरसों ली हूँ, वन टेबलस्पून मैं पोस्तो दाना ली हूँ और वन टेबलस्पून जीरा ली हूँ और एक रेड चिल्ली ली हूँ। और आप तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हो तो थ्री फोर रेड चिलीज़ ले सकते हो, लेकिन मेरे घर में कोई तीखा खाता नहीं है, इसलिए मैं एक रेड चिल्ली ली हूँ। अभी ये मशरूम को अच्छी तरह स्क्वीज करके पानी से निकाल लेंगे। मैं ग्राइंडर जार में कुछ five to six cloves garlic ले ली हूँ और उसमें दो टमेटोज़ ले ली हूँ और जो मेरा सोक्ड किया हुआ मसाला था वो सारा चीज़ ले ली हूँ और इसको हम एक फ़ाइन पेस्ट बनाएँगे अभी। अभी सारे मसाले को हम पानी दे के ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए एक एक फ़ाइन पेस्ट बन गया है। अभी हम एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें थोड़ा ऑयल दे के ये मशरूम को उसमें फ्राई करेंगे। ये मशरूम से बहुत पानी निकलता है, इसीलिए पहले हम इसको थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। अभी मेरा मशरूम ड्राई हो चुका है। यहाँ पे टू टमेटोज़ ली हूँ और कुछ करी लीव्स ली हूँ और टू ओनियंस को फाइनली चॉप्ड करके ले ली हूँ। अभी एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे, इसमें ये ओनियन को फ्राई कर देंगे। उसके बाद इसमें करी लीव्स डाल देंगे और ये ओनियन और करी लीव्स को फ्राई करेंगे और ये हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और उसके बाद ये जो पिसा हुआ मसाला था सरसों का, उसको डाल देंगे। और ये सबको थोड़ा सा पानी दे के अभी हम कुक करेंगे। अभी इस मसाले में हम पानी और टमाटो दे के इसको कुक करेंगे। इसको अभी हम ड्राई होने तक कुक करेंगे। देखिए मेरा मसाला पूरी तरह ड्राई हो चुका है। इसमें अभी हम मशरूम डाल देंगे। मशरूम को मसाले के साथ थोड़ी देर कुक करेंगे। मशरूम को मसाला में कुक करने के बाद हम उसमें थोड़ा सा पानी दे देंगे और मशरूम को अभी थोड़ी देर कुक होने देंगे। ये मशरूम बेसर मेरा पूरी तरह बन चुका है। हम फ्लेम को अभी ऑफ़ कर देंगे और ये मशरूम बेसर राइस के साथ बहुत अच्छा लगता है। आप इसको घर में बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। और आपको ये ओडिया स्टाइल मशरूम बेसर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.